अभी हम बात करेंगे इन्फिनिक्स की ओर से आने वाले फ़ोन के बारे में, जो कि होने वाला है Infinix Note 40X 5G phone, जिसकी कीमत करीब आपको चौदह हज़ार रुपये पड़ेगी। आप देख सकते हैं कि अभी आज के डेट में इसकी प्राइस तेरह हज़ार आठ सौ उनसठ रुपये है। तो इसके हम डिटेल से स्पेक्स के बारे में देख लेते हैं। और फ़ोन ये लुक वाइज बहुत अच्छा फ़ोन दिखने वाला है, जैसा कि आप देख सकते हैं, बिल्कुल Iphone जैसे दिखने वाला फ़ोन है। हम इसके स्पेक्स और फीचर के बारे में देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, ये दो वेरिएंट में आता है। पहला है बारह जी बी के साथ आएगा, जो कि आएगा तेरह हज़ार आठ सौ उनसठ रुपये का। दूसरा होगा आठ जी बी और एक सौ दो सौ छप्पन जी बी आएगा, जिसकी कीमत है तेरह हज़ार नौ सौ तीस रुपये। देखते हैं इसके स्पेक्स और फीचर्स के बारे में। डुअल सिम होने वाला है, three G four G five G होने वाला है, VoLTE WiFi N F C I R blaster होने वाला है। और प्रोसेसर की बात करें तो इसमें Dimensity six three double zero octa core processor है, जो कि two point four giga touch पे रन करेगा। रैम की बात करें तो इसमें बारह जी बी का रैम होने वाला है और दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल होने वाला है। पाँच सौ एम एच की Battery है, जो कि अठारह सौ वाट Fast Charging का सपोर्ट करेगी। डिस्प्ले की बात करें, डिस्प्ले 6.78 इंच का होने वाला है और 128 एच के रिफ्रेश रेट के साथ डिस्प्ले होने वाला है पंच होल डिस्प्ले और 108 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा है। फ्रंट का मिल जाएगा आपको 8 मेगापिक्सल का। इसमें आप मेमोरी कार्ड लगा के वन टी बी तक का स्टोरेज बढ़ा सकते हैं और आपको इसमें एंड्रॉयड 14 का लेटेस्ट वर्जन मिल जाएगा। हम डिटेल से अब इसके स्पेक्स के बारे में बात करेंगे तो एंड्रॉयड 14 पे रन करेगा और इसकी थिकनेस होने वाली है 8.26 एम एम की और जो इसका वजन होने वाला है 201 ग्राम का होने वाला है। साइड फिंगरप्रिंट सेंसर होगा। डिस्प्ले की बात करें तो seven six point seven eight inch का डिस्प्ले होगा, जो कि एक I P S L C D display होगा। इसमें आपको 500 की नीट ब्राइटनेस मिल जाएगी और वन ट्वेंटी एट एच का रिफ्रेश रेट और पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगा। कैमरे की बात करें तो इसमें आपको कैमरा मिल जाएगा 108 मेगापिक्सल का। इसमें स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की बात करें, इसमें 93.8% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा। बारह जी बी का रैम होगा और बारह जी बी का इसमें एक्सटर्नल वर्चुअल रैम होगा। स्टोरेज की बात करें तो दो सौ छप्पन जी बी का होने वाला है और स्टोरेज टाइप होगा two point two U F S. इसमें आपको बहुत सारे फाइव जी बैंड देखने को मिलेंगे, जिससे आपको एक अच्छी कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी। I R blaster होगा और साइड फिंगरप्रिंट सेंसर होगा। इसमें लगभग आपको इसमें सभी प्रकार के सेंसर देखने को मिलेंगे और थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक मिल जाएगा, एन एफ सी मिल जाएगा, I P fifty to की रेटिंग देखने को मिल जाएगी। इसमें आपको डबल स्पीकर देखने को मिलेगा, जिससे आपको एक अच्छी आवाज़ क्वालिटी देखने को मिलेगी।
इसमें आपको ए आई लेंस देखने को मिलेगा और जो कि ऑटो फोकस होगा। इसमें आपको कैमरे के लगभग सभी फीचर्स देखने को मिलेंगे। आप इससे फुल एच डी वीडियो और Q H D video record कर सकेंगे। फ़ोन रन करेगा एंड्रॉयड 14 पे और कस्टम you आई होगा XOS 14 का और इसमें चिपसेट होगा Mediatek Dimensity 6300 जो कि 2.2 GHz octa core पे काम करता है। इसमें आपको हर तरह का वीडियो और ऑडियो सपोर्ट देखने को मिलेगा। Battery की बात करें तो इसमें पाँच हज़ार एम एच की Battery देखने को मिलेगी आपको, जिससे आप पंद्रह घंटे तक वीडियो और नब्बे घंटे तक आप ऑडियो यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा।